अभी तक मैंने आपको बुक कीपिंग के अंदर मटेरियल से रिलेटेड सारी एंट्रीज बताई हुई है, तो आप मुझे ये कंफर्म करेंगे कि आपको वो एंट्रीज आती है या नहीं आती है अच्छे से। ठीक है, मटेरियल वाली एंट्रीज ऑलरेडी हो चुकी है। अब कीजिए लेबर वाली entries. Start writing eleventh journal entry, payment of wages. Wages को पे किया है, अकाउंट्स की बुक में क्या एंट्री होती है देवांश? वेजेस पे करने की जर्नल एंट्री क्या होती है अकाउंट्स में?
Cash to wages. Sorry, wages to cash.
Wages account debit to cash account. तो आदेश, अगर हम अलग अलग बुक्स बना रहे हैं तो कॉस्ट इनमें से किसको एंट्री देगा और किसको नहीं देगा? वेजेस को देगा। Wages control account debit to CLC account, cash को एंट्री नहीं है। करेक्ट निधि, लक्ष्य ध्यान से करो।
एक नया दो नए बच्चे हैं।
अगर ऐसा होता है तो इंटीग्रेटेड में क्या होगा? ये तो था जब अलग अलग बुक्स बना रहे हो, जब एक साथ बुक बना रहे हो तो कॉस्ट और अकाउंट्स ने आपस में बात करके क्या तय किया था कि हम सीएलसी की जगह रियल में जो अकाउंट है वो आने देंगे। So wages control account debit to, यहां पे आपका कैश अकाउंट आना अलाउड है। Okay Lakshya, I got it. हाँ, कल की क्लास का देख के नहीं आए क्या आप? अगर क्लास मिस होती है तो बीच वाला लेके फिर ही अगले क्लास में बैठना चाहिए, वरना कोई फायदा नहीं है। ठीक है, payment of wages done. Now next is analysis of wages या फिर एब्जॉर्प्शन ऑफ वेजेस। एक बहुत ही कॉमन जनरल लाइफ का क्वेश्चन पूछ रही हूँ। रिवर पता है सबको? वो नदियां कहाँ जाके मिलती है एट लास्ट? समुद्र में जाके मिलती है।
तो ये जो आपके ये इतने सारे खर्चे हैं ये भी कहीं ना कहीं जाते हैं। अगर आप कॉस्ट शीट देखेंगे ना, अगर आपके पूरी कॉस्ट शीट में खर्चे ही खर्चे लिख रहे हैं तो लास्ट में अल्टीमेटली वो सारे खर्चे क्या बन जाते हैं? कॉस्ट ऑफ सेल्स बन जाते हैं जुड़ के, और फिर सेल्स में से लेस करने पे आपको मिल जाता है प्रॉफिट या लॉस। तो क्या करना होता है इन खर्चों का, देखो कुछ है ना स्टॉप आएंगे, जैसे स्टेशन आएंगे कुछ आपके रास्ते में, कौन कौन से, एक तो आएगा डब्ल्यू आई पी, एक आएगा फिनिश्ड गुड्स, एक आएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। ये तीन स्टेशन है। अब मुझे ये बताना कि इससे पीछे कॉस्ट शीट में कौन कौन चढ़ के आए हैं और डब्ल्यू आई पी तक आए हैं। कॉस्ट शीट के सीक्वेंस से बताना आपको। मटेरियल आता है, direct material, direct labour, direct expenses, और कौन आया? फैक्ट्री ओवरहेड भी यहीं आ गए, क्योंकि फैक्ट्री ओवरहेड ऐड करने के बाद में कहीं ओपनिंग क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी आता है। तो ये सारे जो खर्चे हैं या जो भी चीजें हो रही है, इनको आपको अल्टीमेटली ट्रांसफर करना होगा डब्ल्यू आई पी में। उसके बाद में ऐसे कौन से खर्चे हैं जो इन दोनों के बीच में आते हैं? ऑफिस एंड एडमिन ओवरहेड्स, वो इन दोनों के बीच में आते हैं, तो इनको आपको इस स्टेशन तक पहुंचाना है। और ऐसे कौन से हैं जो इन दोनों के बीच में आ रहे हैं? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड, इनको आपको यहां तक पहुंचाना है। ये तो पहुंचा दिए। अल्टीमेटली ये डब्ल्यू आई पी में जिनको बिठा रखा है, फिनिश गुड्स में जिनको बिठा रखा है, इनको भी जाना कहाँ पे है लास्ट में? कॉस्ट ऑफ सेल्स में। दो तरह से चीजें जा रही है। पहले ये छोटे-छोटे लोग इकट्ठे होके डब्ल्यू आई पी बना रहे हैं, ये लोग इकट्ठे होके फिनिश गुड्स बना रहे हैं, ये इकट्ठे होके कॉस्ट ऑफ सेल्स बना रहे हैं, और फिर ये डब्ल्यू आई पी और फिनिश गुड्स वाला ग्रुप भी अल्टीमेटली लास्ट में जाके सब मिल जाएंगे कॉस्ट ऑफ सेल्स में, और आपको फिर मिल जाएगा प्रॉफिट। अब ये आना जाना कैसे होगा वो तो बाद की बात है, पहले ये सीक्वेंस आपका कॉस्ट शीट वाला है या नहीं है, वही है ना। अब देखना कि हम जो टेबल बना रहे थे उसको भूलते हुए आप एक बार सिर्फ कंसेप्ट सीखोगे। मटीरियल, मटीरियल का खर्चा हुआ, मटीरियल आया है, डायरेक्ट मटीरियल एंट्री बताओ। कॉस्ट की अकेली बुक्स बना रहे हो आप, कुछ मिक्सअप नहीं है, सिर्फ कॉस्ट की बुक में एंट्री बताओ। S L C to C L C, ये स्टॉक आया, ये स्टॉक जब फैक्ट्री में चला जाएगा, यानी यहां चला जाएगा, तो क्या कर दोगे? W I P to एसएलसी। इसका काम हो गया। दूसरा लेबर, ये लेबर आपने लगाई डायरेक्ट वाली लेबर, तो आपका खर्चा हो गया wages control account debit to CLC. इसको लेकर कहां जाना है? इसको कहां जाना है? इसको भी डब्ल्यूआईपी में जाना है, तो WIP account debit to wages control account. इन सबको कर क्या रही हूं मैं? सिर्फ छोड़ के आ रही हूं जहां इनको जाना है वहां पे। फिर आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस, ये एक्सपेंसेस हो रहे हैं, उसका आप एंट्री क्या करते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस की? कोई ऐसा लिखवाया है क्या, ऐसा कोई कंट्रोल अकाउंट? एक्सपेंसेस का कोई कंट्रोल अकाउंट नहीं है तो ठीक है, नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, W I P to C L C कर देते हैं सीधा। अल्टीमेटली इनको डब्ल्यू आई पी में ही जाना था, वहीं छोड़ दिया सीधा। फैक्ट्री ओवरहेड का खर्चा हो गया तो क्या लिखूं? Factory overhead control account debit to CLC, और इनको जाना कहाँ पे? डब्ल्यू आई पी में जाना है, W I P D R to factory overhead control account. इन सबको आपने इनको जहां जाना था वहां पहुंचा दिया। इस पहुंचाने को पता है क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। खर्चा लगा इस एंट्री में और खर्चा एब्जॉर्ब हो गया इस एंट्री में। ऐसे ही आगे वाले खर्चे भी पहुंचाओ, लिखना मत अभी कुछ भी, मैं सब अपने आप लिखवा दूंगी। आपने ऑफिस से रिलेटेड कोई खर्चा किया है तो खर्चा करने की एंट्री क्या होगी? Office and administrative overhead control account debit to CLC, और इसको कहां पहुंचा के आना है? इसको फिनिश गुड्स में जाना है। Finish goods account debit to office and administrative overhead account, control account लगा देना जो भी है, ठीक है। उसके बाद में सेलिंग वाले खर्चे हैं, ये हो गए, तो इनकी एंट्री क्या करनी है? Selling and distribution overhead control account debit to CLC. इनको कहाँ जाना है? इनको कॉस्ट ऑफ सेल में जाना है। Cost of sale account debit to selling and distribution overhead control account. अब अगर आपको ये पता रहेगा <clears throat> कि किसको कहाँ जाना है, हाँ तो अगर आपको ये पता रहेगा ना कि किसको कहाँ जाना है, तब तो आप इजीली पहुंचा दोगे। एक और रास्ता भी तो था, इन लोगों को भी तो जाना था कहीं पे, डब्ल्यूआईपी को भी जाना है, फिनिश गुड्स को भी जाना है, कहाँ पे जाना है? कॉस्ट ऑफ सेल्स में जाना है। इनको हम बाद में पहुंचाएंगे। अब आप एंट्री लिखो, एनालिसिस ऑफ वेजेस या एब्जॉर्प्शन ऑफ वेजेस की एंट्री। क्या फाइनेंशियल अकाउंटिंग में इनको कोई मतलब है क्या? नहीं। फाइनेंशियल अकाउंट हमने तो अकाउंट्स में आज तक कुछ नहीं देखा एब्जॉर्प्शन ऑफ वेजेस जैसा, नो एंट्री।
ठीक है, लक्ष्य सही बता रहे हैं आप। और कॉस्ट की बुक में क्या एंट्री होगी, अभी आपने मुझे बताकर दिखाई थी कि इन वेजेस को अल्टीमेटली आप कहाँ पहुंचाते हैं। WIP account debit to wages overhead, sorry wages control, wages control account पहुंचा दिया इनको। तो इंटीग्रेटेड में क्या होगा? इंटीग्रेटेड में क्या WIP और वेजेस कंट्रोल दोनों की एंट्री अलाउड है? उसने सिर्फ एक ही ऐसा बोला था कि सबकी अलाउड है इंटीग्रेटेड वाले में। अगर तुमने सीएलसी कहीं लिख रखा है तो उसकी जगह असली लिख दो। इसमें कहीं सीएलसी दिख रहा है क्या? Same entry. जिन्होंने कल का बैकअप नहीं देखा एक बार हाथ ऊपर करना अपने, उनके चेहरे पे भी क्वेश्चन मार्क नजर आ रहा है, तो आप लोग देख कर आइएगा। WIP control account debit to wages control account. उसके बाद में आप नेक्स्ट एंट्री लिखिए, ये तो थी आपकी, इसके नीचे ब्रैकेट में लिखिए डायरेक्ट वेजेस, ठीक है, लेकिन 13 वाले में लिखिए एनालिसिस ऑफ, या तो आपने वेजेस दिए हैं फैक्ट्री के वर्कर को, पहला वेजेस तो है फैक्ट्री के वर्कर का, या आपने दिया है ऑफिस में कोई काम करने के लिए आता है उनको दिया है, या आपने दिया है डिलीवरी बॉय को वेजेस। तो अगर इस तरीके के वेजेस होंगे तो उनका एनालिसिस कैसे किया जाएगा? जब डायरेक्ट वेजेस को आपने उसके कहने पर WIP में पहुंचा दिया तो इन लोगों को कहां जाना है? ये क्या है अल्टीमेटली? ये कहां पे होता है factory worker wages? Factory overhead है ये, इसको कहां जाना होता है? हम्म, फैक्ट्री ओवरहेड को तो WIP में ही जाना होता है, ठीक है। ये आपके फैक्ट्री ओवरहेड के खर्चों में पहले आप ट्रांसफर करोगे वेजेस को, कि ये जो वेजेस है ना, सबसे पहले वेजेस पे करते हो तो आप एंट्री करते हो वेजेस टू सीएलसी। पहले इन वेजेस को लेकर जाओ कि तू फैक्ट्री का है, तू सेल्स का है, तू ऑफिस का है, तो इस तरीके से इनको लेकर जाएंगे तो टू तो वेजेस कर देंगे खत्म करने के लिए। अगर वो फैक्ट्री का है तो factory overhead control account debit, अगर वो ऑफिस का है तो office overhead control account debit, अगर वो सेलिंग का है तो selling overhead control account debit. वो जहां से है उसको वहीं ले गए और लास्ट में सारे फैक्ट्री ओवरहेड को हम WIP में ले जाएंगे, ऑफिस को हम ले जाएंगे फिनिश्ड गुड्स में।
Analysis of factory worker wages, office wages और डिलीवरी बॉय के वेजेस। ये कंट्रोल क्यों लिखते हैं पता नहीं, जिसने बनाई कॉस्ट उसने लिख दिया तो मुझे भी लिखना पड़ रहा है, शायद इसलिए ताकि तुम लोग कंट्रोल में रहो। ज्यादा बार सुनोगे ना तो ऐसा ही होगा। नाउ फोर्टीन एंट्री लिखिए, पेमेंट एंट्री लिख दी ना। अच्छा, इंटीग्रेटेड एंट्री सेम, सीएलसी नहीं आएगा तब तक तो इंटीग्रेटेड में कुछ आएगा ही नहीं ना, और अकाउंट्स में इसकी एंट्री कुछ है ही नहीं। पेमेंट ऑफ एक्सपेंसेस, सोचकर बताओ अकाउंट्स में खर्चे पे करने की क्या एंट्री होनी चाहिए। हम्म, ये अपने करण बताएंगे, जोर से बताएंगे, आपकी आवाज भी मेरे जैसी हो गई। Expenses account debit to cash account. Accounts में तो एंट्री होती है ये, पर कॉस्ट पूछता है आने के बाद कौन से खर्चे हैं, डायरेक्ट है, फैक्ट्री के हैं, ऑफिस के हैं या कौन से हैं, तो आपको उन्हें बाइफर्केट करना पड़ेगा। अगर डायरेक्ट खर्चा है तो W I P control account debit, factory का खर्चा है तो फैक्ट्री ओवरहेड डेबिट, ऑफिस का खर्चा इनमें और और लगाते रहना, office overhead control account debit, selling का खर्चा है तो selling and distribution control account debit, to cash की जगह कैश तो अलाउड नहीं है, सीएलसी अकाउंट। अब इसकी मुझे इंटीग्रेटेड वाली बना के बताओ, फिर पता चलेगा कल किसने पढ़ा था। सारे to cash, very good. CLC नहीं आता है, बस सीएलसी की जगह कैश आ जाएगा, बाकी सब आ जाएंगे। कल की क्लास में तो हमने अकाउंट्स और कॉस्ट की आपस में वो मेल मिलाप करवाया था, उसके बाद में उन्होंने टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड भी की थी कि कौन आना अलाउड होगा और कौन नहीं होगा,
एक एग्जाम्पल आता भी करो।
वो पूरा हो जाएगा आज। शिव को बहुत एक्साइटमेंट थी वो करने की, मैंने रोक दिया, नहीं करना है अभी।
ठीक है, फोर्टीन तक नोट डाउन हो गया है क्या सबका? फिफ्टींथ लिखो डेप्रीसिएशन, अकाउंट्स में डेप्रीसिएशन की एंट्री। आज तो इससे जस्ट पहले अकाउंट्स की क्लास थी ना। डेप्रिसिएशन टू मशीनरी पे है तो मशीन यानी asset, depreciation account debit to fixed asset account, ये होती है अकाउंट्स में। कॉस्ट में डेप्रिसिएशन के खर्चे को कुछ बोलते हैं, एक कोई और तरह का खर्चा होता है। अगर मशीन का डेप्रिसिएशन है तो ये क्या होगा?
नॉन कैश।
ये एकदम से इतने सारे आंसर कैसे आ गए? कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम है, जिस पे लगा उसमें आ जाएगा। हाँ करेक्ट करेक्ट, हाँ डेप्रिसिएशन कॉस्ट शीट में कहीं पे लिखते थे क्या? अपने रिवाइंड करो कॉस्ट शीट को, मैं तो लिख के आई थी भाई। डेप्रिसिएशन ऑफ फैक्ट्री थी तो मैं कहीं लिख के आई थी, डेप्रिसिएशन डिलीवरी वैन का था तो भी कहीं पे लिखा था। देखो मैं तुमसे ऐसे पूछती हूँ, ये बताओ ऑफिस में लगे हुए एसी का डेप्रिसिएशन है कहाँ डाला होगा? ऑफिस ओवरहेड में। अगर मशीनरी का डेप्रिसिएशन है तो कहाँ डाला होगा? फैक्ट्री ओवरहेड में। डिलीवरी वैन का डेप्रिसिएशन है तो कहाँ डाला होगा? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड में। तो इस तरीके से क्या करना होता है, डेप्रिसिएशन जिससे रिलेटेड होगा वो उसी में चला जाएगा। तो आप वही स्लैश डाल के सारी चीजें लिख दो कि या तो फैक्ट्री ओवरहेड होगा या फिर ऑफिस ओवरहेड होगा या फिर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड होगा। और टू में फिक्स्ड एसेट का आना अलाउड है या नहीं है? नहीं है तो क्या आ जाएगा? सीएलसी। फिर इंटीग्रेटेड की तो आप खुद कर दो। डेप्रीसिएशन में जो कैश कैश कर रहे हैं ना भाई, भूल जाओ, डेप्रीसिएशन कैश में नहीं जाता है। ये लास्ट एंट्री है, इसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर टेन से स्टार्ट हो जाएगा आपका सारा कार्यक्रम। नहीं, मैंने कल करवा दिया था इलस्ट्रेशन, मैंने कल करवा दिया था, मैं तो सिर्फ उसको आज रिवाइज करवाऊंगी। हाँ मेरी आज ये फोर्थ क्लास ही है, तो जिन लोगों ने आज ज्वाइन किया है वो पहले वाली दो तीन देखना, फर्स्ट में तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ इंट्रोडक्शन है, पहले वाली दो देख लेना, उससे आप साथ में आ जाओगे मंडे तक आराम से। अच्छा, इंटीग्रेटेड की एंट्री कर ली सबने? इंटीग्रेटेड में सीएलसी की जगह आपका, अरे कैश को कौन ले लेके आ रहे हैं? To fixed asset account.
अच्छा, अगर आपको ऐसा लिखा मिले, एक हेडिंग डालना सिक्सटीन्थ नंबर जॉब कंप्लीटेड, सिर्फ इतना मिले तो क्या एंट्री करोगे कॉस्ट में? पहली बात तो अकाउंट्स में तो कोई मतलब नहीं, तुम जॉब करो ना करो, नो एंट्री। लेकिन कॉस्ट में आपके हिसाब से क्या होगा अगर कोई जॉब कंप्लीट हो गई है तो? फिनिश गुड्स टू क्या जाके पूरा हुआ है, पहले क्या था जो अब फिनिश्ड गुड्स बन चुका है? डब्ल्यू आई पी था, तो बहुत सिंपल है, finish goods control account debit to W I P account. जब जॉब काम पे लगी हुई थी तब डब्ल्यू आई पी थी, अब वो फिनिश गुड्स बन गई तो फिनिश गुड्स बना दिया। वैसे पूरी क्लास में है तो वैरायटी, कभी आंसर यहाँ से आता है, कभी वहां से, कभी वहां से। ऐसे भी नहीं कह सकती कि कोई एक सेक्शन आंसर दे रहा है।
आशीष पूछ रहा है वो डब्ल्यू आई पी की जगह रॉ मटेरियल क्यों नहीं हुआ?
जॉब कंप्लीटेड में, पर अगर आदेश पूछ रहा है तो आदेश बोल क्यों नहीं रहा है? नहीं, सच में पूछना है क्या ऐसा? देखो, अ, पूछना भी है ना जिसको अगर, तो जब स्टॉक या रॉ मटेरियल आया था तब किया था स्टॉक टू सीएलसी, उसको जब आपने जॉब में डाला था तब कर दिया डब्ल्यू आई पी टू स्टॉक, तो खत्म ही कर दिया, वो तो बचा ही नहीं है अब, अब तो डब्ल्यू आई पी है, वो फिनिश गुड्स बन गया। जब भी ऐसा डाउट हो ना क्या करें, ऊपर वाली एंट्री में देखना, अगर उसको डेबिट क्रेडिट करके खत्म कर दिया यानी वो बुक्स में नहीं है, वापस नहीं आ सकता। हाँ, आगे वाली एंट्री इंटीग्रेटेड सेम टू, और अगर मैं आपको ये लिखूं दैट एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स को अब्जॉर्ब कर लिया गया है, अभी मैंने अब्जॉर्ब शब्द का मतलब बताया था, तो क्या एंट्री होगी? ये बताया हुआ है, केवल लिखवा रही हूँ। अकाउंट्स में तो मतलब ही नहीं है। कॉस्ट में एब्जॉर्ब कर लिया मतलब उसको उसके स्टेशन तक छोड़ा है। कहाँ छोड़ के आए हो इसको? फिनिश गुड्स में छोड़ के आए हो। ये लो, finish goods control account debit to administrative overhead control account and the same entry will be in the integrated accounts.
जूम मीटिंग में बहुत ज्यादा शांति चल रही है, आप लोग लिखने में बिजी हैं या समझ में ही नहीं आ रहा है? सो गए? सोए तो नहीं, इतना इंटरेस्टिंग टॉपिक चल रहा है, सोने वाला तो बात ही नहीं है। अच्छा, absorption of selling and distribution overheads, इनको कहाँ छोड़ के आए हैं आप? कौन गलत स्टेशन पे उतार के आए इनको? कॉस्ट ऑफ सेल में उतार के आए हो क्या? ये लो उतार दो। Cost of sales account debit. अच्छा समझ आ रहा है, लिखने में बिजी है, बिल्कुल लिखते रहिए। To selling and distribution overhead control account. Entry next same हो जाएगी। किसको? एक मिनट, ये लो। और ऐसे ही किसी एक का अब्जॉर्प्शन रह गया वो लिखेंगे क्या? किसका रहा है? तुम एक ओवरहेड्स को भूल रहे हो, याद करो कौन है वो। तुमने ऑफिस ओवरहेड लिख दिए, सेलिंग ओवरहेड लिख दिए, फैक्ट्री ओवरहेड उनको क्यों छोड़ना है फिर, उनको भी छोड़ के आओ। एब्जॉर्प्शन ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड, यहाँ तो नो एंट्री। अरे ये गाड़ी तो मेरे से भी आगे भाग रही है अब। Work in progress control account debit to factory overhead control account. Perfect answer Zoom meeting पे जिसने भी दिया है, लक्ष्य। क्या कह रहे हैं? नहीं, लक्ष्य यहाँ भी बोलता है, अब लक्ष्य होशियार हो चुका है, माननी पड़ेगी आप लोगों को ये बात। अच्छा, सेल करने की एंट्री भी कर ही देते हैं। ये लो सेल करो, बहुत ज्यादा खर्चा हो रहा है, पैसा नहीं आया बहुत टाइम से। अकाउंट्स में एंट्री बताइए, सेल हो गई है। Cash account debit to sales account. इस कैश को तो आना अलाउड नहीं था, इसकी जगह तो हम लेकर आए थे सीएलसी। टू सेल्स की जगह क्या लेकर जाएंगे? ये आएगा आपका costing P and L. Cost का पी एंड एल ये हिसाब करेगा ना, प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, तो सारी कॉस्ट ऑफ सेल भी इसमें चली जाएगी पी एंड एल में, प्रॉपर सेल भी इसमें चली गई, तो लास्ट में यही आपको बताएगा दैट आपका क्या रिजल्ट रहा।
और यहाँ एंट्री हो जाएगी cash account debit to costing P and L account. याद करो मैंने एक बार ऐसा बताया था रिकंसिलिएशन, किस किस को रिकंसाइल करना पड़ता है, कॉस्ट के पी एंड एल को और अकाउंट्स के पी एंड एल को, तो बनाना पड़ेगा, इसीलिए इसका अकाउंट खुला है। अब ये जो आपकी 20 ट्रांजैक्शन है ना, ये लिखवा दी गई है, सभी अपनी अपनी कॉपी दिखा दीजिए, ये 20 आपकी कॉपी में है, और जो ऑनलाइन वाले हैं वो भी कंप्लीट कर लेना। कहीं से पीछे छूट गए हैं तो मुझे बता दो, मैं ऊपर नीचे कर देती हूँ।
कंप्लीट है ना एंट्री?
एंट्री नहीं, आपको कम से कम आधे पेज की जगह छोड़नी है, उसके बाद आगे बढ़ना है। कुछ दो तीन टिपिकल चीजें बाकी है, उनकी छोड़नी। क्या? Cash to costing P and L. तो कितनी एंट्रीज है? 25 है, 20 लिखवा दी गई है, 5 की जगह छोड़ दीजिए। अभी ये 20 एंट्रीज विद कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में मैंने एग्जीक्यूट कर लिए, आपके सॉफ्टवेयर में इनको इंस्टॉल करना एज इट इज वो आपका काम है, और वो हो जाए उसके बाद में आप क्या करोगे कि है ना, कल एक इलस्ट्रेशन नंबर 10 छेड़ा था, अब आप इसको कर पाओगे। तो अब आपको क्या करना है, बिना सॉल्यूशन देके एंट्री बनानी है, फिर देखना है कि सॉल्यूशन और आपके एंट्री में क्या फर्क आ रहा है और क्यों आ रहा है। मैं तो करवाऊंगी, आपको सीख के आना है। ये कॉस्ट की बुक में पेज नंबर 271 है, मॉड्यूल की सॉफ्ट कॉपी है आप लोगों के पास या भेजनी है? अरे 273 वाले भी तो है। अच्छा मैं भेज दूंगी, कोई बात नहीं, मैं मॉड्यूल की सॉफ्ट कॉपी सेंड कर दूंगी, उसमें से आप देख के ये कर लेना। That's it for today, see you tomorrow.